दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने Facebook के profile को professional mode में कैसे convert करें मतलब कि उसको page में कैसे convert करें देखिए अगर आपको Facebook से पैसे कमाने है तो आपको Facebook पर page बनाना पड़ेगा अगर आपके अपास Facebook का profile है तो आप उसे पैसे नहीं कमा सकते उसके लिए आपको या तो अलग से page बनाना पड़ेगा या तो आप अपने profile को professional mode में convert कर सकते हैं अब देखिए अगर आप लोग अलग से page बनाएंगे तो वहाँ पर थोड़ा घाट यह है कि आपको जीरो से लेकर 5000 फॉल्वर कंप्लीट करने होगे जैसा कि Facebook का आपको 5000 फॉल्वर प्लस लाश्ट नाइंटी डेस के अंदर आपको साथ हजार मिनट का वास्ट टाइम चाहिए जो कि पहले 6 लाक मिनट का हुआ करता था लेकिन अपके वह साथ जार मिनट तो ऐसे में अगर आप एक Facebook पेज बनाते हैं तो यह सब आपको जीरो सकाना पड़ेगा लेकिन अगर आप लोग अपने Facebook के प्रोफाइल को प्रोफेशनल मोड में कर्वर्ट करते हैं तो ऐसे में आपको 5000 फॉल्वर फ्री में मिल सकते हैं यह अभी मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा और यह सभी चीज़े मैं आपको अभी करके भी दिखाऊ कि कैसे आप अपने Facebook प्रोफाइल को प्रोफेशनल मोड में कर्वर्ट कर सकते हैं और कैसे आपको 5000 फ्री फॉल्वर्स मिल जाएंगे घर बैठे बैठे मंदब आपको कोई भी मैनत नहीं करनी पड़ेगी तो यहाँ पर मैंने अपना Facebook एकाउंट ओपन कर लिया है और जैसा कि यह है मेरा प्रोफाइल अगर मैं आपको पेज दिखा दो तो पेज यहाँ पर आप देख सकते हैं तो फान बो नाम से मेरा एक Facebook पेज है यहाँ पर जब मैं जाता हूं तो यहाँ पर देख सकते हैं Facebook पेज कुछ इस तरहीकी का होता है यहाँ पर आपके Likes दिखाएंगे और कितने आपके followers हैं ये सारी चीज़े दिखाती है प्लस आप यहाँ पर वीडो वागर अप्लोड कर सकते हैं और Facebook पेज एक YouTube चैनल की तरह होता है जो सभी लोगों के पास जाता है लेकिन Facebook profile सभी लोगों के पास नहीं जाता है कुछ कमी लोगों के पास जाता है तो ऐसे में आपको Facebook पेज बनाना ही पड़ता है अगर आपको पैसा कमाना है तो देखिए यापर मेरे जो मैंने एक Facebook पेज बनाया था तो उस पर 304 follower है लेकिन अभी आपको कैसे 5000 follower मिलेंगे चली दिखाता हूँ अब देखिए मेरा यहाँ पर जो Facebook पेज है यहाँ पर आप देख सकते Facebook profile होगे तो चली अब हम लोग इसको professional mode में convert करके लेते हैं तो यहाँ पर आपको 3 dot मिलेगा जब आप अपने Facebook के profile पर आएंगे यहाँ पर 3 dot मिलेगा इस पर आपको click करना है और 3 dot पर click करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर कई सारे option मिले है नीचे जब आप ध्याद देखे तो यहाँ पर एक option आ रहा Turn on professional mode मतलब यह जो option है यहाँ से मैं अपने इस profile को professional mode में convert कर सकता हूँ अब देखिए काफे सारे लोगों का यह problem है उनको यह option नहीं दिख रहा है अगर आपको यह option नहीं दिख रहा है तो इसका solution मैं आपको पहले बता देता हूँ आपको सबसे पहले क्या करना है कि अपने facebook profile पर photo videos daily upload करना है और आपका facebook profile कम से कम 30 दिन पुराना होना चाहिए और उसपर आप actively video और photo upload करते रहे जब आप ऐसा करते रहेंगे तो एक दिन facebook खुदी आपको यह option दे देगा अगर नया नया आपका facebook account है या फिर आपको उसपर कई दिन से inactive है तो ऐसे में आपको यह option नहीं मिलेगा उसके बाद user profile यहाँ पर अपने profile का लिंक डाल देना है और regards में अपना नाम डाल देना है या अपने profile का नाम डाल देना है अब आपको क्या करना है कि यहाँ से इस message को ऐसे copy कर लेना है यहाँ पर मैं इसको copy कर लेता हूँ और आपको क्या करना है कि अपने यहाँ Facebook profile पर आ जाना है अभी मैं आपको यह professional mode वाला करकर दिखाऊंगा लेकिन अगर आपको यह option ने आ रहा है तो आपको क्या करना है यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर सबसे नीचे आना है help and support में यहाँ पर help center में चले आना है help center में आने की बाद आपको यहाँ पर search कर लेना है profile to page profile to page convert यहाँ पर option आ रहा है and उपर एक profile to page वाला भी आ रहा है यहाँ से आपको सबसे उपर वाला option select कर लेना है profile to page अब यहाँ पर आपको सबसे उपर एक option निकरा है switch into your page in the new page experience अगर आपके profile में professional turn on का mode नहीं आ रहा है professional turn on का option नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ से आकर facebook से request करने है कि भाई मेरे page पर मेरे profile पर professional turn on mode on कर दीजे और अगर ऐसे आप कर लेते हैं तो आपको 5.000 follower free में मिल जाएंगे वो मैं भी आपको दिखाता हूं तो यहाँ पर आपको यह वाला option select कर लेना है और यहाँ पर आपको कुछ instructions बता रहा है इसको आपको ऐसे follow नहीं करना है नीचे आ जाना है और यहाँ पर पूछ रहा है was this helpful मलब क्या यह article helpful है अगर आपको यह article helpful लग रहा है अगर आपको मिल गया है अपना option तो भाई यहाँ पर yes पर कर दीजे लेकिन अगर आपको यह article helpful नहीं लग रहा है आपका फिर भी professional turn on mode नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पर no पर click कर देना है and दूसरा option select कर लेना है this solution doesn't work यहाँ पर आपको click कर लेना है तो आप आपको क्या करना है यहाँ पर जो message मैंने आपको दिखाया है यह high team facebook करके यह वाला जो message है वो मैं आपको अपने description box में दे दूँगा वहाँ से आप लोग copy कर लीजेगा as it is या आप इसमें profile का जो link है वो उपर एकदम रख सकते हैं तो इसको copy करके आपको यहाँ पर आकर paste कर दिना optional वाले में and submit पर click कर दिना है उसके बाद हो सकता है दो-तिन दिन के बाद automatic आपके profile में professional turn on mode आ जाएगा and उसके बाद आप लोग उसको page में convert कर लीजेगा ओके तो यहाँ तक मैंने आपको बता दिये अब चलिए मैं आपको अपने page को professional mode में convert करके दिखा देता हूँ और कैसे आपको 5000 follower free में मिल सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ तो आप देखिए जब भी आप अपने profile बनाते हैं तो वहाँ पर आप लोग कम से कम 5000 facebook friend बना सकते हैं अब देखिए जैसे आप अपने profile को पेज में convert करेंगे तो वो जो आपके friend रहेंगे ना वो follower में convert हो जाएंगे और यह बहुत ही बहतरीन तरीका है 5000 follower लाने का तो आप 5000 पहले friend बना लीजेगा और उनको आप लोग अपने page में लाकर follower बना सकते हैं तो यहाँ पर तीन डाउट पर क्लिक कर देता हूं अब देखें यहाँ पर मुझे सारे process को complete करने को बोला है यहाँ पर bio add करने को कह रहा है profile picture add करने को कह रहा है cover photo and यहाँ पर create new content and यहाँ पर अपने बारे में कुछ लिखने को कह रहा है and अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो profile है वो facebook page में convert हो चुका है देखें यहाँ पर क्या लिखा हुआ है 71 followers मेरे जो facebook के friend थे वो follower में convert हो चुके हैं आपके सामने देखें मैंने live करके दिखाया है यह मेरा facebook page है facebook profile है ओके facebook profile है पेज नहीं है इसको मैंने अभी convert किया आपके सामने facebook page में और यहाँ पर देखें 71 followers आ चुके हैं तो इस तरीके से आप 5000 friend बना कर उसको अपने follower में convert कर सकते हैं अगर आप नया page बनाएंगे तो भाई follower आना बहुत ज़्याद मुस्किल हो जाता है लेकिन आप facebook profile पर 5000 friend अपने मन से बना कर उसको follower में convert कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीका आपके सामने मैंने live करके दिखाया तो ऐसे में आपको यह सारी चीज़े कर लेनी है और जब यह आप सारी चीज़े कर लेंगे तो आपका जो profile है वो facebook page में convert हो जागा और आपके जो भी friends अब फॉलोव में convert हो जाएंगे और इसके बाद आपको अपने facebook page पर 60,000 minute views लाने होंगे जो कि कोई बड़ी बात नहीं है आपको अच्छा से video डालेंगे अचानक से वारल हो सकता है and facebook पर बहुत तेजी से video बारल होती है इस पर मैं आगे और भी videos लाता रहूँगा updated video उसमें मैं आपको पताऊँगा कि किस तरीके की video facebook पर जादा चलती है और कौन सी video में जादा views आते हैं तो यहाँ पर आप लोग सारा process complete कर लिजेगा मैंने एक और लेडी अपना facebook page बना कर रखा है यहाँ पर आप लोग यह सारे process कर लिजेगा and इसके बाद अगर आपको कोई भी problem आती है तो आप लोग comment box में बेज जीजग मुझे कोई भी question हो पूछ लिजेगा मैं अगला पर बना दूंगा अगर कोई भी serious problem हुई तो and मुझे नहीं लगता कि इसके बाद कोई भी problem आने वाली है facebook page अभी बहुत तेजी से monetize हो रहे है and इसमें criteria भी बहुत जादा hard नहीं है तो अगर आप लोग youtube से पैसा नहीं कमा पा रहे हैं ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो डालू उसका notification आपके पास आजए मैं मिलता है आपसे किसी और नए वीडियो में तब तक के लिए bye bye stay tuned